अम्रिद भारस्टेशन बनेंगे, MP में एक हजार करोड रुपिय के खर्च से चौती स्टेशन का काया कल्प होने वाला है, महाराष्ट में चवालिस स्टेशन के विकास के लिए डेड़ हजार करोड रुपिय से जादा खर्च होंगे, तमिल नाडू, करनाटका और किरला के भी प्रमूख स्टेशन को अम्रिद भारर स्टेशन के रुप में विक्सित किया जाएगा, मैं अम्रिद काल के प्रारम में इस अइतिहासिग अभ्यान के लिए रेल मंत्राले की सराना करता हूँ, और सभी देश्वाच्यों को बधाई देता हूँ, साथियों, आज पूरी दुनिया की द्रश्टी भारत पर है, वैश्विक स्तर पर भारत की सांख बड़ी है, भारत को लेकर दुनिया का रवया बढ़ला है, और इसकी दो प्रमुख बातें हैं, दो मुख्य बज़े हैं, पहली, आप देश्वाजी भारत के लोगों ने करीब करीब तीन दसक बाद, तीस साल बाद देश में पूर्ण बहुमत की सरकार बनाई, वो पहली वज़े, और दूसरी वज़े हैं, पूर्ण बहुमत की सरकार, उसी स्पष्टता के साथ, जनता जनारदन की उनकी भावना का आदर करते हुए, बड़े बड़े निर्णे लिए, चुनवतियों के स्थाई समाधान के लिए, अवीरत काम किया, आज भारतिये रेलवे भी इसका प्रतीक बन चुकी है, बीते वर्षों में, रेलवे में ही जितना काम हुआ है, उसके आंकड़े, उसकी जानकारी हर किसी को प्रसंद भी करती है, हरान भी कर देती है। जैसे दुनिया में साउध आफ्रिका, यूक्रेन, पोलेंड, यूके और स्वीडन जैसे देशों हैं, जितना रेल नेटवर्ग है, उससे जानदा रेल ट्रेक हमारे देश में इन नव वर्षों में बिचाए गए हैं। अब कलपना करिए स्केल, साउध कोरिया, न्यूजिलेंड और आस्ट्रेलिया जैसे देशों का जितना रेल नेटवर्ग है, उससे जानदा ट्रेक भारत ने अकेले पिछले साल बनाए हैं। एक साल में भारत में आज आधुनिक ट्रेनों की संख्या भी तेजी से बढ़ रही हैं। आज देश का लक्ष है कि रेलवे की यात्रा हर यात्रि के लिए हर नागरिक के लिए सुलब भी हो और सुखद भी हो। अब ट्रेन से लेकर स्टेशन तक आपको एक बहतर एक उमदा से उमदा एक्सपरिंस देने का प्रयास है। प्लेटफरम्स पर बैठने के लिए बैतर सीटे लग रही हैं। अच्छे वेटिंग रूम बनाए जा रहे हैं। आज देश के हजारों रेलवे स्टेशनों पर मुप्त भाई भाई की सुविदा है। हमने देखा है इस मुप्त इंटरनेट का कितने ही वह उन्हें लाब उठाया है। पढ़ाई करके वो अब बहुत कुछ अपने जीवन में सिद्धियां प्राप्त कुर चुके हैं। साथ क्यों यह इतनी बड़ी सिद्धियां है जिस प्रकार से रेलवे में काम हुआ है। किसी भी प्री एम का मन कर जाएगा कि इनका जिक्र पंद्रा अगस को लाल किले से करें। और जब पंद्रा अगस सामने हैं तो मन बहुत ही लालाइत होता है कि उसी दिन इसकी चर्चा करू। लेकिन आज यह इतना विराट आयोजन हो रहा है देश के कोने कोने से लोग जुड़े हैं। इसलिए मैं अभी ही इस बात पर इतने विस्तार से चर्चा कर रहा हूं। साथियों रेलवे को हमारे देश की लाइफ लाइफ लाइन कहा जाता है। लेकिन इसके साथ ही हमारे शहरों की पहचान भी शहर के रेलवे स्टेशन से जुड़ी होती है। समय के साथ यह रेलवे स्टेशन अब हार्ट आप दे सीटी बन गए है। सहर की समारी प्रमुगतिवीधियां रेलवे स्टेशनों के आसपाची होती है। इसलिए आज बहुत आवशक है कि हमारे रेलवे स्टेशनों को नए आदोलिक स्वरूप में ढाला जाए। रेलवे की जगह का आप्टीमम उटिलाइजेशन किया जाए। साथ क्यों जब देश में इतने सारे नए आदोलिक स्टेशन बनेंगे। तो उससे विकास को लेकर एक नया माहोल भी बनेगा। देशी, बिदेशी, कोई भी परियटक जब ट्रेन से इन आदोलिक स्टेशनों पर पहुंचेगा। तो राज्य की आपके शहर की पहली तस्वीर उसे जरूर प्रभावित करेगी। वो यादगार बन जाती है। आदोलिक सेवाओं के कारण परियटन को बढ़ावा मिलेगा। स्टेशन के आसपास अच्छी व्यवस्ताएं होने से आर्थी गतिविध्यों को भी बढ़ावा मिलेगा। सरकार ने स्टेशनों को शहर और राज्यों की पहचान से जोडने के लिए वन स्टेशन वन प्रोड़क्ट योजना भी शुरू की है। इससे पूरे इलाके के लोगों को, कामगारों और कारिगरों को फाइदा होगा, साथ ही जीले की ब्रांडिंग भी होगी। साथियों, आजादी के अमरित काल में, देश ने अपनी विरासत पर गर्व का भी संकल्प लिया है। ये अमरित रेल्वे स्टेशन उसके भी प्रतिक बनेंगे, हमें गर्व से भर देंगे। इन स्टेशन में देश की संस्कृती और स्थानी विरासत की जलग दिखेगी है। जैसे जैपूर रेल्वे स्टेशन में हवा महल, आमेर फोर्ट जैसी राजस्तान की धरों की जलग होगी। जम्मु कश्मीर का जम्मु तवी रेल्वे स्टेशन प्रसिद्ध रगुनाद मंदिर से प्रेरित होगा। नागालेंड के दिमापूर स्टेशन पर वहां की सोला जनजातियों की लोकल वास्तुकला दिखाई देगी। हर अमर्ट स्टेशन शहर की आधुनिक अकांख्शाओं और प्राचिन विरासत का प्रतीक बनेगा। देश के विबिन, अइतियासिक स्थलों और तिर्थ स्थानों को जोड़ने के लिए इन दिनों देश में एक भारत गवरव यात्रा ट्रेन, भारत गवरव ट्रिश ट्रेन भी चले रही है, शायद आपके ध्यान में आया होगा, उसको भी मजबुती दी जा रही है। साथियों, किसी भी व्यवस्ता को ट्रांस्फोर्म करने के लिए जरूरी होता है कि हम उसके पोटेंशल को पहचाने, भारतिये रेल में तो ग्रोथ को रप्तार देने का अपार पोटेंशल है। इसी सोच के साथ बीते नव वर्षों में हमने रेलवे में रिकॉर्ड इंवेस्टमेंट किया है। इस साल के रेलवे को ढाई लाग करोड रुपिय से जादा का बजट दिया गया है। ये बजट 2014 की तुलना में पांच गुना ज्यादा है। आज एक होलिस्टिक सोच के साथ रेलवे के समगर विकास के लिए काम हो रहा है। इन नव वर्षों में लोकोमोटिव्स उत्पादन में भी नव गुना की व्रुद्दी हुई है। आज देश में पहले की अपेक्षा तेरा गुना ज्यादा HLB कोच बन रहे है। साथियों, नौर्थ इस्ट में रेलवे के विस्तार को भी हमारी सरकार ने प्रात्विक्ता दी है। रेलवे लाइनों का दहरी करण हो, गेज परिवर्तन हो, इलेक्ट्रिफिकेशन हो, नए रूट्स का निर्मान हो, इस पर तेजी से काम किया जा रहा है। जल्द ही पुर्वोत्तर के सभी राज्यों की राजधानिया रेलवे नेटकवर से जुड़ जाएगी। नागा लेंड में सो साल बाद दूसरा रेलवे स्टेशन बना है। नौर्थ इस्ट में नई रेल लाइनों की कमिशनिंग भी पहले के मुकामले तीन गुना जादा हो रही हैं। साथियों, पिछले नाव वर्षों में बाई सो किलोमेटर डेडिकेटेड ट्रेड कोरिडोर भी बनाए गए हैं। इसकी वज़े से माल गाड़ियों के ट्रेवेल टाइम में काफी कमी आई है। दिल्ली NCR से वेस्टन पोर्ट तक जाए गुजरात के समुद्री तट हो या महराश्टा का समुद्री तट हो। पहले से जो सामान ट्रेन से पहुचाने में एवरेज आउसातन बहत्तर गंटे लगते थे। आज वही लगेज, वही सामान, वही गूट 24 गंटे में पहुच जाता है। ऐसे ही दूसरे रूट्स पर भी टाइम में 40 प्रतिशत की कमी आई है। ट्रेवल टाइम में कमी आने का मतलब है कि मालगाडियों की गती बड़ी है और सामान भी अब ज़्यादा तेजी से पहुच रहा है। इसका बड़ा लाब हमारे उद्दम्यों, कारोबारियों और खास करके हमारे किसान भाई बहनों को हो रहा है। हमारी फल सब्जियां अब जादा तेजी से देश के एक कोने से दूसरे कोने तक जा रही है। जब देश में इस तरह का टांस्पोर्टेशन तेज होगा, तो उतनी ही तेजी से भारत के जो उत्पाद है, हमारे छोटे मोटे कारीगर, हमारे लगुद्योग जो कुछ भी उत्पादन करते हैं, वो सामान विश्व बाजार में भी तेजी से पहुचेगा। साथियों, आप सभी ने देखा है कि पहले रेल्वे ओवर ब्रीज का कम होने के काराण कितनी दिक्कत आती थी। 2014 से पहले देश में 6,000 से भी कम रेल्वे ओवर ब्रीज और अंडर ब्रीज थे। आज ओवर ब्रीज और अंडर ब्रीज की ये संख्या 10,000 से ज़्यादा हो गई है। देश में बड़ी लाइन पर मानव रहित क्लासिंग की संख्या भी सुन्ने हो चुकी है। रेल्वे और रेल्वे प्रेटफर्म पर यात्री सुविधाओं के निर्माण में आज बुजुर्गों की दिव्यांग जनों की जरूरतों का विशेश ध्यान रखा जा रहा है। साथियों हमारा जोर भारतिय रेल्वे को आंधुनिक बनाने के साथ ही परियावरन फ्रेंडली बनाने पर भी है। बहुत जल्द भारत के शत प्रतिशत रेल्ट्रेंड्स इलेक्टिफाइड होने जा रहे हैं। यानि कुछी वर्षों में भारत की सारी ट्रेंडे सिर्फ बिजली से चलेक्चला करेगी। इससे परियावरन की कितनी बड़ी मदध होगी आप अंदाजा लगा सकते हैं। नव वर्षों में सोलर पैनल से बिजली बनाने वाले रेलवे स्टेशनों की संख्या भी बारा सो से जादा हो गई हैं। लक्ष यही है कि आने वाले समय में सभी स्टेशन ग्रीन एनर्जी बनाएं। हमाड़ी ट्रेनों के करीब करीब सत्तर हजार डिब्बे, सत्तर हजार कोचीज में एलीडी लाइट्स लगाई जा चुकी है। ट्रेनों में बायो टॉइलेट्स की संख्या भी 2014 के मुकालेब 28 गुना जादा हो गई है। यह जितने अमरित स्टेशन बनेंगे यह भी ग्रीन बिल्डिंज के मानकों को पुरा करेंगे। 2030 तक भारत एक ऐसा देश होगा जिसकी रेलवे नेट जीरो एमिशन पर चलेगी। साथियों, रेल ने दसकों से हमें अपनों से मिलने का बहुत बड़ा अभियान चलाया है, काम किया है। एक प्रकार से देश को जोड़ने का भी काम किया है। अब यह हमारी जिम्मेदारी है कि हम रेल को एक बहतर पहचान और आधुनिक बविश्चत से जोड़े। और रेल की रक्षा, व्यवस्थाओं की रक्षा, सुवीदाओं की रक्षा, स्वच्चता की रक्षा, एक नागरी के नाते उस कर्तव्य को हमें निभाने काम रित काल, कर्तव्य काल भी है। लेकिन साथियो, कुछ बाते जब हम देखते हैं, तो मन को पीडा भी होती है। दिभागे से हमारे देश में विपक्ष का एक धरा आज भी पूराने धरे पर चल रहा है। वो आज भी खुद तो कुछ करेंगे नहीं और किसी को करने भी न देंगे, न काम करेंगे, न करने देंगे। ये रवये पर अड़े हुए हैं। देश ने आज की और वविश्य की जरूरत की चिंता करते हुए, संसद की आधुरिक इमारत बनवाई। संसद देश के लोगतंतर की प्रतीख होती है। उसमें पक्ष, विपक्ष सब का प्रतिनीतित्म होता है। लेकिन विपक्ष के इस धड़े ने ने संसद की नई इमारत का भी वि्यरोत किया। हमने कर्तव्य पत्का विकास किया तो उसका भी विरोत किया गया इन लोगों ने सतर साल तक देश के वीर सहीदों के लिए वार मेमोरियल तक नहीं बनाया जब हमने नेशनल वार मेमोरेल बनाया उसका निर्मार किया तो इसकी भी सरे आम आलोचरा करते हैं उनको शरम नहीं आई सरदार वल्लबाई पटेल का स्टेटी अफ यूनिटी आज दुनिया की सबसे बड़ी बुर्ती है हर इंदुस्तानी को गर्व होता है और कुछ राजनितिक दल चुनाव के समय तो सरदार साब को याद कर लेते हैं लेकिन आज तक इनका एग भी बड़ा नेता स्टेटी अफ यूनिटी में जाकर के सरदार साफ किस भव्य प्रतिमा के न दर्शन किये न उन्हें नमन किया है लेकिन साथियों हमने देश के विकास को इस सकारात्मग राजनिती से आगे बढ़ाने का फैसला किया है और इसलिए नकारात्मग राजनिती से उपर उटकर सकारात्मग राजनिती के रमार्क पर एक मिशन के रुप में हम चल रहे हैं किस राज्य में किसकी सरकार है कहां किसका वोट बैंक है इस सब से उपर उठकर हम पूरे देश में विकास को सर्वोच्च प्रात्फिक्ता दे रहे हैं सबका साथ सबका विकास यह धर्ती पर चरितार्थ करने के लिए जीजान से जूटे हैं साथियों पिछले वर्षों में रेलवे युवाओं को जोब देने का भी बहुत बड़ा जरिया बनी हैं करीब डेड़ लाख से जादा युवाओं को अकेले रेलवे में पक्की नोकरी मिली हैं इसी तरह इंफ्रास्टेक्टर पर लाखों करोड के निवेश से लाखों युवाओं को रोजगार मिल रहा है इस समय केंद्र सरकार दस लाख युवाओं को नोकरी देने का अभियान भी चला रही है रोजगार मेलों में लगातार युवाओं को नियूकति पत्र मिल रहे हैं ये बदलते भारत की वो तस्वीर है जिसमें विकास युवाओं को नए आउसर दे रहा है और युवाओं विकास को नए पंख लगा रहे हैं साथियों आज इस कारकम में बहुत सारे स्वतंत्रता सेना भी हमें आशिरवाद देने के लिए उपस्तित हैं कई पद्म सम्मान प्राप्त महानुभाव भी इस कारकम की शोभा बढ़ा रहे हैं हर भारतिय के लिए अगस्त महिना बहुत विशेस महिना होता है यह महिना क्रांती का महिना है कृतग्यता का महिना है करतव्य भावना का माँ है अगस्त में कितने ही इतिहासिक दिवस आते हैं जिनोंने भारत के इतिहास को नई दिशादी और आज भी हमें प्रेरीत करते हैं कल साथ अगस को पुरा देश स्वदेशी आंदोलन को समर्पीत नेशनल हैंडलूम डे मनाएगा साथ अगस की ये तारीक हर भारतिय के लिए वोकल्प और लोकल होने के संकल्प को दोहराने का दिन है कुछी दिनों बात गणेश चतुर्थी का पवित्र पर्व भी आने वाला है हमें अभी से एको फ्रेंडली गणेश चतुर्थी की तरब जाना है हम कोशिश करें कि गणपती बप्पा की प्रतिमाएं एको फ्रेंडली मटरियल्स की बनी हो यह वर्ष हमारे स्थानिय कारीगरों हमारे हस्तसिल्पियों और हमारे छोटे उद्यमियों के बनाए उत्पादों को खरिदने की प्रेनना देता है साथियों साथ तारीके एक दिन बात नव अगस्त आ रही है नव अगस्त वो तारीक है जब एतिहासिक क्वीट इंडिया मूवमेंट की शुरुवात हुई थे मात्मा गांति ने मंत्र दिया था और क्वीट इंडिया मूवमेंट ने स्वतंत्रता की तरफ भारत के कदमों में नई उर्जा पैदा कर दी थी इसी से प्रेलित होकर आज पुरा देश हर बुराई के लिए कह रहा है पीट इंडिया चारो तरफ एक ही गुंज है करप्षन पीट इंडिया यानी ब्रस्टाचार इंडिया छोड़ो डाइनेस्टी ट्वीट इंडिया यानी परिवारवाद इंडिया छोड़ो अपीजमेंट ट्वीट इंडिया यानी तुष्टी करण इंडिया छोड़ो साथियों उसके बाद 15 अगस्त की पुर्वसंद्या 14 अगस्त 14 अगस्त का विभाजन विभीशिकास मरण दिवस्त जम्मा भारती के दो टुकड़े हो गए थे एक ऐसा दिन है जो हर भारती के आँखों को नम कर देता है यह उन अंगनेत लोगों को याद करने का दिन है जिन्नोंने भारत के बटवारे की बड़ी कीमत चुकाई यह उन परिवारों के प्रती एक जुड़ता को दिखाने का जिन्नोंने अपना सब कुछ खो दिया और फिर भी साहस के साथ मा भारती के लिए अपनी सद्धा को लेते हुए जीवन को पट्री पर लेने के लिए जूजते रहें आज है अपने परिवार अपने देश के हित में देश के विकात में महत्वपन योगदान दे रहे हैं और साथियों 14 आगस्त विभाजन विविशिका दिवस मा भारती के टुकड़ों का वो दिन हमें भविश में मा भारती को एक रखने की जिम्मेवारी भी देता है अभी देश को किसी भी तरह से कोई नुक्षान नहों पाएं ये संकल्प करने का समय भी ये विभाजन विविशिका दिवस 14 आगस्त है साथियों देश के हर बच्चा बुजुर्ख सब कोई 15 आगस्त का इंतजार करता है और हमारा 15 आगस्त हमारा स्वतंत्रता दिवस हमारे तिरंगे और हमारे राश की प्रगति की प्रती हमारी प्रतिबद्रता को दोहराने का समय है पिछले साल की तरह ही इस बार भी हमें हर गर तिरंगा फैराना है हर गर तिरंगा हर बिल तिरंगा हर मन तिरंगा हर मकसद तिरंगा हर सपना तिरंगा हर संकल्प तिरंगा मैं देख रहा हूँ कि अनेक साथ ही आज कल सोचल मीडिया पर अपनी तिरंगे वाली डीपी अपडेट कर रहे हैं हर गर तिरंगा के उद्गोश के साथ फ्लैग मार्ज भी निकाल रहे हैं मैं आज सभी देशवास्यों से विशेश रुप्से युवाओं को हर गर तिरंगे इस आंदोलन से जुड़ने का और इसका प्रचार प्रथार करने का भी आगर करता हूँ साथ क्यों लंबे समय तक हमारे देश के लोग यही सोचते थे कि वो जो टैक्स चुका रहे हैं उसका कोई मतलब नहीं है उन्हें लगता था कि उनकी मेहनत से कमाये हुए पैसेों को ब्रश्टाचार में उड़ा दिया जाएगा लेकिन हमारी सरकार ने इस धार्ना को बदल दिया आज लोगों को मैसूस होता है कि उनके पैसे का पाई पाई का उप्योग राश्ट के निर्मान में हो रहा है इस अब लिविंग बढ़ रही हैं जो मुसीबतें आपको जेलनी पड़ी वो आपके बच्चों को जेलनी न पड़े उसके लिए दिन रात काम हो रहा है इसका परिणाब ये है कि टैक्स भरने वाले लोगों की विकास के प्रती एक विश्वास बढ़ा है और उसके कारण टैक्स देने वालों की संख्या भी बढ़ रही है एक समय था जब देश में दो लाख रुपिय की इंकम पर टैक्स लग जाता था आज ये मोदी की गारंटी देखिए आज साथ लाख रुपिय तक की इंकम पर कोई टैक्स नहीं लगता इसके बावजूद देश में जमा होने वाली इंकम टैक्स की रासी भी लगातार बढ़ रही है जो विकास के काम आ रही है इसका स्परस्ट संदेश है कि देश में मद्यंबर्क का दाइरा लगातार बढ़ रहा है अभी पांच दिन पहले ही इंकम टैक्स रिटन भरने की आखरी तारी गुजरी है इस साल हमने देखा है कि इंकम टैक्स रिटन भरने वालों की संख्या 16% बढ़ी है यह दिखाता है कि लोगों का देश की सरकार पर देश में हो रहे नवनिर्मान पर और विकास की कितनी जरूत है इस बात पर भरोसा कितना बढ़ रहा है लोग आज देख रहे हैं कि देश में किस तरह रेलवे का काया कल्प हो रहा है मेट्रो का विस्तार हो रहा है लोग आज देख रहे हैं कि देश में किस तरह एक के बाद एक नए एक्सप्रेस में बनाए जा रहे हैं लोग आज देख रहे हैं कि देश में किस तरह तेजी से नए नए एरपोर्ट बनाये जा रहे हैं, नए नए अस्पताल बनाये जा रहे हैं, नए ने स्कूल बनाये जा रहे हैं, जब लोग इस तरह का बड़लाव देखते हैं, तो ये एहसास और मजबूत होता है कि उनके पैसे से नए भारत का अंदिर्मान हो रहा है, आपके बच्चों के उजवल भविश्य की गारंटी, इन सब कामों में गारंटी है। हमें इस विश्वास को दिनों दिन और मजबूत करना है। और भाई बहनों, ये जो 508 रेल्वे स्टेशनों का आदुनिकन हुआ है ने, ये भी उसी दिसा में उठाया गया कदम है। मैं आपको विश्वाद दिलाता हूँ, अम्रिद भारत स्टेशन्स भारतिय रेल के इस काया कल्प को एक नई उचाई देंगे। आओ, इस कामती के महने में, हम सभी हिंदुस्तानी नए संकल्पों के साथ, 2047 में, जब देश आजादी के 100 साल मनाएगा। बारत को विक्सित बनाने के लिए, एक नागरिक के नाते मेरी जो भी जिम्यवारी हैं, उसको अवश्य पूर्ण करूँगा। इस संकल्पों के साथ, आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्तामनाए।